हेलो फ्रेंड्स, ये गाड़ी है Hyundai i10 और इस गाड़ी में जो प्रॉब्लम है इसकी हेडलाइट्स की है। आपको क्लियर दिख रहा होगा कि एक साइड की जो हेडलाइट है ये इसकी देखिए ये पीली पड़ चुकी है, ऊपर से निशान है इसमें। और इस साइड की जो हेडलाइट है ये बिल्कुल फ्रेश है क्योंकि ये लाइट एक बार चेंज हुई है और वो पुरानी लाइट है। तो इस पुरानी लाइट को आज मैं रिस्टोर करूंगा इस वीडियो में और बहुत आसान तरीके से कि आप उसको घर पे भी रिस्टोर कर सकते हैं। तरीका बिल्कुल सिंपल है, बस आपको देखना यह है कि ये देखिए इसके ऊपर कितने स्क्रैच हैं और क्रैक्स बन गए इसके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले देखिए मैंने क्या किया, इसको मास्क किया, साइड का एरिया मास्क किया इस वजह से कि जब मैं इसके ऊपर सैंड पेपर का यूज़ करूं तो इस पर निशान ना आए। तो अच्छे से मैंने टेप से इसको मास्क किया और सैंड पेपर को पहले मैंने भिगा के रखा है पानी में। 1500 ग्रेड का है sand paper. Sand paper means कि आप पॉलिश पेपर भी इसको समझ सकते हैं, वही है, सेम चीज़ है। कुछ लोग पॉलिश पेपर कहते हैं, कुछ लोग सैंड पेपर। इसके बाद इसको करना क्या है, मुझे इसके ऊपर की एक कोटिंग हटानी है। ऊपर की एक कोटिंग हटाने के लिए मैं इस पे यूज़ कर रहा हूँ बोनेट। मैंने इसलिए खोल दिया ताकि एक तरफ से इसके निशान बोनेट पे ना आ जाए और सिंपल पानी डालते हुए हमको इसको साफ करना है। और ये देखेंगे तो ऊपर इसकी लेयर जो है येलो कलर की इसकी लेयर कटने लगेगी। ये देखिए ये लेयर आ रही है। अब इसको कंटिन्यू हमको करना है तब तक जब तक कि इसकी येलो लेयर ना कट के वाइट ना आ जाए, क्योंकि ऊपर का जो लेयर है वो ख़राब हो चुकी है, वो हमको इसकी हटानी है और नीचे का फ्रेश एक लेयर वो हमको निकालनी है। और ये जो कटाई होती है यानी कि जो इसके ऊपर का जो घिसावट है वो बहुत माइनर सी है। ये देखिए आपको हाथ लगाने से फील होगा, हाथ लगाएंगे वहाँ पे हल्का सा रफ फील होगा, जहाँ फील होता है रफ वहाँ पे थोड़ा सा अच्छे से इसको कीजिए ताकि वो बिल्कुल एक स्मूथ एक लेयर में आ जाए, यानी कि सिंपल एक होना चाहिए। और इसको देखिए करना क्या है कि इसके पूरे एरिया को करना है, ऐसा ना हो कि थोड़ा सा भी कॉर्नर छूटे तो फिर वहाँ पे जब हम इसके ऊपर कोट करेंगे तो प्रॉब्लम होगी। तो अभी देखिए इसको मैंने इसके साइडिंग भी कर रहा हूँ, इसके जो साइड का एरिया जो बचा हुआ था ये साइड का एरिया भी करना है। और एक की मैंने आपको पहले भी बताया कि एक स्मूथ तरीके से इसको बिल्कुल हमको प्लेन कर लेना है और पानी बीच बीच में डालते रहेंगे। और इसके बाद देखिए जब मैंने इसको हटाया तो ये लेयर इसकी येलो वाली जाने लगी है। और जैसे हम इसको करेंगे तो इसमें थोड़ा सा ब्लर दिखेगा आपको, तो इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। और अब देखिए मैंने इसको करके क्लीन किया तो ये एरिया देखिए अभी मुझे दिख रहा है कि यहाँ थोड़ा सा अभी बाकी है। ये एरिया तो चलो क्लीन हो गया, लेकिन ये एरिया थोड़ा सा भी मुझे बाकी लग रहा है, तो इस एरिया को भी अभी मैं क्लीन करूँगा। ये ज़रूरी है कि पूरा एक स्मूथ एक लेयर में आए, ऐसा ना हो कि वहाँ पे बीच में उसका पॉइंट बन जाए। पॉइंट का मतलब कि आप देखोगे ध्यान से तो वहाँ पे आपको दिखेगा हल्का सा ऊपर एक लेयर अभी बाकी है, अगर रह गया होगा तो, तो उस लेयर को भी पूरा क्लीन करना है। और ये इसका मेन प्रोसेस है, ये वाला जो काम है ये हम कर रहे हैं, जिसको सोच रहे हैं कि सिर्फ रबिंग कर रहे हैं, नहीं, ये अगर अच्छे से होगा तो आपके हेडलाइट बिल्कुल न्यू की तरह रिस्टोर होगी। अब इसका सेकंड स्टेप, इसमें देखिए मैंने जो सैंड पेपर लिया वो 2000 ग्रेड का लिया, ये इससे थोड़ा सा फाइन है, यानी कि अब ऊपर से मुझको स्मूथनेस देनी है इसमें, तो कि जब मैं इसके ऊपर कोट करूँ तो बिल्कुल फिनिशिंग आए।
तो इसमें 2000 ग्रेड का सैंड पेपर से भी मैंने वैसे ही यूज़ किया और इस बार क्योंकि येलो लेयर निकल चुकी है तो वाइटनेस आएगी इसमें, तो थोड़ी सी वाइटनेस आएगी, उसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, बिल्कुल हमको स्मूथ करना है इसको। और यहाँ पे देख रहा हूँ कि थोड़ा सा भी निशान बचा है, यानी कि एक लेयर मुझे हाथ लगाने पे फील हो रही है, तो वो फील हो रही है, तो इसलिए मैंने दोबारा से एक बार 1500 ग्रेड का पेपर लिया और इस लेयर को यहाँ से मैं निकालूंगा। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा अप्लाई कम किया था क्योंकि मुझे यहाँ पे क्लीन दिख रहा था, तो वो मिस्टेक थी मेरी, लेकिन ऐसा नहीं करना है, आपको पूरा एक लेयर में ही लेना है, अदरवाइज वहाँ बीच में क्या होगा, निशान सा आपको दिखने लगेगा। तो देखिए अभी जहाँ जहाँ दिख रहा था वो मैंने क्लीन किया। और फाइनली 2000 ग्रेड का यूज़ करने के बाद अब देखेंगे तो ये पाउडर यहाँ से निकला है, पूरा वाइट है। इसके बाद करने, करना क्या है कि हमको गाड़ी को मास्क करना है। मास्क कैसे करना है कि स्प्रे जो हम करेंगे, स्प्रे के छींटे इधर उधर नहीं आने चाहिए। अब देखिए ये मैंने क्लियर कोट लिया है, ये एक टू के क्लियर कोट है, मैंने मार्केट से लिया है, सेवेंटी रुपीज़ का मुझे मिल गया ये तीनों, एक क्लियर कोट और ये दूसरा एक थोड़ा सा हार्डनर है इसमें, लगभग 25 ग्राम के आसपास एच का निशान बना दिया था मैंने इसमें, और ये थिनर है, ये भी टू के थिनर है। अब इसको मैं यूज़ करूंगा, मिलाऊंगा जितने मुझे इसकी ज़रूरत होगी, हार्डनेस आपको जितनी चाहिए उस हिसाब से आप मिला सकते हैं, कोई ज़रूरत ऐसी नहीं है। और ये टैग क्लॉथ, टैग क्लॉथ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैं बताता हूँ कैसे करना है। देखिए सबसे पहले मैंने थिनर लिया थोड़ा सा कपड़े में और थिनर से इसको हेडलाइट को क्लीन किया। क्लीन करने का रीज़न ये है कि कोई भी ऑयल प्रॉपर्टीज़ इसके ऊपर ना रह जाएं, ताकि फिर जब हम दोबारा कोट कर दें तो फिर उसमें कभी उतरने की प्रॉब्लम आए। तो ये मैंने इसको क्लीन किया। क्लीन करने के बाद टैग क्लॉथ, टैग क्लॉथ क्या काम करता है कि ये जितने भी फाइन पार्टिकल्स होते हैं इनको आपस अपने अंदर चिपका लेता है, ये स्टिकनेस होती है इसके अंदर। तो ये देखिए ये मैंने इसको यूज़ किया, यहाँ पे इसको क्लीन कर दिया। अभी फाइनल पूरा सरफेस मेरा क्लीन हो गया है और ये स्प्रे गन है, स्प्रे गन की सेटिंग मैंने कर ली है जितनी मुझे इसकी चाहिए। स्प्रे गन को कैसे यूज़ करना है अपने घर में उसके लिए भी मैंने कुछ ट्रिक्स बताए थे, वीडियो आ रहा होगा ऊपर आई बटन में, वहाँ से भी देख सकते हैं। और सिंपल मैंने एक छोटा एक कंटेनर लिया, इस कंटेनर में इसको मिक्स कर रहा हूँ मैं। कंटेनर में इसलिए मिक्स कर रहा हूँ क्योंकि डायरेक्टली मैं पेंट गन में मिक्स करूँगा तो वो इतना अच्छा रिजल्ट नहीं होगा। और ये तीनों केमिकल की जो कॉस्ट है वो मुझे सत्तर रुपये की पड़ी थी, सेवेंटी रुपीज़ में मैंने ये लिया था। ऑटोमोटिव पेंट जहाँ भी मिलता है वहाँ से इसको लेना है। अब देखिए मैंने सिंपल अपना ये छोटा कंप्रेसर जो कि ये जूम वाला है वो मैंने इसमें फिट किया और ये स्प्रे गन में लगा के अब मुझे करना क्या है कि इस पर स्प्रे करना है बिल्कुल बराबर, एक साइड से स्प्रे करना है। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से और ऊपर से भी। इसके डिस्टेंस भी है, थोड़ा सा इसको डिस्टेंस पे रखेंगे, बहुत ज़्यादा नज़दीक रखेंगे तो उतना अच्छा इफेक्ट नहीं आएगा। स्टार्टिंग में देखने में आपको थोड़ा सा ब्लर दिखेगा, लेकिन ऐसा नहीं है, जैसे ही वो सूखता जाएगा तो उसका इफेक्ट शाइनिंग का आना शुरू हो जाएगा। तो इसलिए मैंने देखिए कोट किया। बस ये ज़रूरत है कि कोटिंग पूरे पे एक बराबर लेयर से हो जानी चाहिए। थोड़ी देर बाद फिर आप एक कोट और कर सकते हैं, तो दो कोट कर लीजिए इसके बाद। और एक कोट के सूखने के लिए कम से कम पाँच से दस मिनट का टाइम दीजिए, फिर सेकंड कोट कीजिए। और सेकंड कोट करने के बाद चार पाँच घंटे का टाइम दीजिए उसको, ताकि वो अच्छे से ड्राई हो जाए। और फिर इसकी हमको ये मास्किंग वगैरह जो थी ये हमको हटा देनी है। और फाइनली हेडलाइट जो है हमारी बिल्कुल रिस्टोर हो गई है।
लेकिन हाँ, अभी इसमें थोड़ा सा मुझे रफनेस फील हो रहा है। वो रफ क्या होता है कि जब ये हम स्प्रे करते हैं तो थोड़ा बहुत रफ ऊपर आ जाता है। तो उस रफ को हटाने के लिए मुझे इस बार करना क्या होगा कि ये सुपर कट क्रीम है, इस क्रीम से मैं इसकी हल्की सी रबिंग करूंगा। एक लेयर इसकी रबिंग करके लूंगा तो इसमें बिल्कुल स्मूथनेस आ जाएगी और ये लाइट बिल्कुल न्यू की तरह दिखने लगेगी। जैसे अभी भी नहीं दिख रही है ये, ऐसा कुछ इशू नहीं है, लेकिन हाँ मुझे और परफेक्शन चाहिए तो मैं इसको यूज़ कर सकता हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching.